Delhi में युवा चेतना मंच के राष्ट्रीय संयोजक रोहित कुमार ने इंडिया वॉइस के साथ खास बातचीत की है, जिसमें उन्होंने राहुल गांधी सहित विपक्ष पर हमला बोला है, जहां उन्होंने कहा कि राहुल गांधी की बुद्धि बिल्कुल विपरीत हो चुकी है। संसद पर बेरोजगारी वाले बयान पर देश से राहुल गांधी को माफी मांगनी चाहिए। सुनिए रोहित कुमार की हमारी संवाददाता Sadiq Khan से खास बातचीत।
हमारे साथ मौजूद हैं युवा चेतना के राष्ट्रीय संयोजक Rohit Kumar Singh. रोहित जी, जिस तरह से संसद में पांच लोग घुसे, उसके बाद लगातार बयानबाजी का दौर जारी है। राहुल गांधी ने भी कहा है कि इसके पीछे चूक जरूर हुई, लेकिन सबसे बड़ा मुद्दा बेरोजगारी है। क्या कहेंगे आप इस बयान पर?
विनाश काले विपरीत बुद्धि, राहुल गांधी जी की बुद्धि बिल्कुल विपरीत हो गई है। दिनकर जी ने कहा है कि जब नाश मनुज पर छाता है, पहले विवेक मर जाता है। राहुल जी को यह भी नहीं पता है, लगता है कि पार्लियामेंट देश की सबसे बड़ी मंदिर है। पार्लियामेंट के प्रति देश की 140 करोड़ आबादी की प्रतिष्ठा है। और राहुल जी ने क्या कहा कि देश में बेरोजगारी है, महंगाई है, इसलिए पार्लियामेंट पर हमला हो रहा है। राहुल जी, बोलने के पहले सोचिए, आप विपक्ष के सबसे बड़े दल के युवराज हैं और आप कुछ भी बोल रहे हैं। देश माननीय मोदी जी के नेतृत्व में सुरक्षित है, लेकिन राहुल जी, आपकी बयान ने स्पष्ट कर दिया है कि कांग्रेस पार्टी की मंशा इस देश में कुछ और कराने का है। आप लगातार देश की संस्कृति के खिलाफ बोल रहे थे, देश की सभ्यता के खिलाफ बोल रहे थे, सनातन के खिलाफ बोल रहे थे। अब आपने संसद के ऊपर हमला भी करवाना शुरू कर दिया। राहुल गांधी के बयान ने देश को शर्मसार किया है। हम राहुल गांधी जी से मांग करते हैं कि तुरंत देश की जनता से माफी मांगे और जिस प्रकार का बचकाना बयान दिया है उस पर अपनी सफाई दें।
रोहित जी, लगातार आप देश भर का भ्रमण करते हैं, जिस तरह से 2024 का चुनाव है, इंडिया और एनडीए के जो गठबंधन है उससे कुछ असर पड़ेगा 2024 में?
देखिए, हम तो किसी पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर नहीं हैं, लेकिन भारतीयता के लिए, भारत माता के बढ़ रहे वैभव के लिए, देश के नौजवानों के प्रगति के लिए, देश के यशस्वी, ओजस्वी और तेजस्वी प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी के प्रबल समर्थक हैं। देश की जनता प्रधानमंत्री मोदी जी के साथ है। और ये जो इंडी अलायंस लोगों ने अपने परिवार को बचाने के लिए बनाया है, लोगों ने अपनी राजनीतिक विरासत को सुरक्षित करने के लिए बनाया है, मैं उनको आगाह कर देना चाहता हूं, मिट्टी पलीद हो गई है, ट्रैक्टर बैल कोई काम नहीं आवेगा। देश की जनता माननीय मोदी जी के साथ है। इंडी अलायंस का पता भी नहीं चलेगा 2024 में। इंडी अलायंस देश विरोधी है, राष्ट्र विरोधी है, जनता विरोधी है।
ये थे रोहित जी, जिन्होंने साफ तौर पर कहा है कि इंडिया जो अलायंस है वो देश विरोधी है और लगातार जिस तरह से बयानबाजी का दौर जारी है उसका भी लगातार युवा चेतना मंच की ओर से भी विरोध किया गया है और पूरी तरह से जिस तरह से देश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की एक अलग छवि है तो उसी को लेकर युवा चेतना मंच भी साफ तौर पर उनके संयोजक का कहना है कि देश में एक बार फिर 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश के दोबारा से प्रधानमंत्री बनेंगे। Sadiq Khan, India Voice, New Delhi.